नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चिर परिचे दोस्तों पस्थित हूँ आप सभी की सिवा में एक बहुत ही महतों जानकारी को ले करके जी हाँ आए जानते हैं आज हम सभी कल के भारे में एक बहुत ही बहतरीन योग इसको वैसे तो आप जब चाहें तब कर सकते हैं आपके माइन में कुछ न कुछ ऐसा होता है कि मेरे लिए ये चीज लग्की होती है उसको लोग फॉलो भी करते हैं तो वो एक साइकलोजिकल फैक्टर होता है फैक्ट होता है किसी भी फैल्ड में चाहें आप काम कर रहे हूं आप क्रिकेटर्स को भी कई बार सुनते हैं कि उनको लगता है कि अपना लग्की पैड पहना हुआ है तो अच्छा रन बनाएंगे जबकि सभी जानते हैं कि अगर आप अच्छा खेलोगे तो ही रन बनाओगे ठिक वैसे ही ये चीजे हैं ये साइकलोजिकल इफेक्ट्स हैं इसी मेंसे आज हम आपके लिए एक लाएं है टोटका जो की बेहद ही कारगर साबित होता है अगर आप फून फेत के साथ इसको अपनाते हैं तो जिहां जैसे कि कल 11 फरवरी है रविवार कल के दिन विजया ए एकादशी है जिहां एकादशी का वरत वैसे तो आप साइंटिफिक रिजन पर भी जाते हैं तो देखते हैं कि वरत करने के लिए डॉक्टर्स भी बोलते हैं क्योंकि आप मालीजे महीने में कम से कम दो दिन फास्ट करते हैं तो आपके शरीर को सही धंग से आराम मिल जाता है ताकि आगे से उसका डाइस करने का पावर अच्छा रहता है डॉक्टर्स भी कहते हैं ठीक वैसे ही अमारी एकादशी बनाई हुई है आपको हिंदू धर्म कलेंडर के कोडिंग आप देखेंगे धर्म शास्त्रों के कोडिंग देखेंगे तो तो यह फायदा होता है कि अगर आप चाहें मान करके करें साइंस को मानते हैं तो भी आपको करना होगा और अगर आप धार्मिक रूप से मानते हैं तो भी अच्छा है सबसे बड़ी बात है कि आपको करना ही होता है ठीक वैसे ही आई आज एक उपाय ऐसा जानते हैं जिसको करके बहुत सारे लोग ल इन मुख्यत विश्णु भगवान की प्यूजा की जाती है इसलिए अगर आपके घर में विश्णु भगवान और लक्ष्मी जी की मूर्ती हो तो सबसे अच्छी बात है आप अपने घर के मंदिर के सामने बैठ जाईए और एक घी का दीपक लिजिए उस दीपक को आप उसी माचिस से जला देजिए जो नई माचिस खरीद के अपलाएं इसके बाद पून आराधना कीजिए पूनता पूजा कीजिए भगवान की और ओम नमो भगवते वाशुदेवाय मंत्र का आप जाप करें इसके साथ साथ आप चाहें तो ये 21 से लगा करके 101 बार जितनी आपकी श्रद्धा हो उतना कर लें इसके बाद आपको करना क्या है इस माचिस को रात को वहीं पे छोड़ देना है और अगली सुबह जाकर कि किसी भी मंदिर में या फिर जो आसपास धार्मी कस्थल हो वहाँ पे रख दीजिए लोगों को जरूरत परती रहती है माचिस की वहाँ की जरूरते पूरी होती हैं तो कहीं न कहीं इंटर्नल मन में खुशी होती है उनको और उस खुशी का लाफ आपको भी मिलता है क्योंकि आप भी उसमें सरीक हो जाते हैं बराबर के भागिदार बन जाते हैं तो आप चाहें तो ये हर सपता हमें कर सकते हैं आपके लिए बह योग को स्टार्ट कर सकते हैं इससे आप लाभानुईत हो सकते हैं ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महतोपूर्ण जानकारी को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों